नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूँ आपके साथ प्रियंका तिवारी। खबरों को विस्तार से जानेंगे। देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सोमवार को रक्षा संबंधित संसदीय सलाहकार समिति की बैठक में अग्निपथ भर्ती योजना पर विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं को जानकारी देंगे और उनकी शंकाओं को दूर भी करेंगे। वहीं बैठक में मंत्री समिति के सदस्यों को तीनों सेनाओं में सैनिकों की भर्ती के लिए हाल ही में शुरू की गई अग्निपथ योजना के विरुद्ध विभिन्न पहलुओं से रूबरू कराया जाएगा। बैठक में रक्षा सचिव, सेना के तीन प्रमुख और रक्षा मंत्रालय के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। रक्षा मंत्री की अध्यक्षता वाली समिति में 20 सदस्य हैं, जिसमें 13 लोकसभा से और लगभग 7 राज्यसभा से हैं। श्रीलंका में प्रदर्शनकारियों की मांग के आगे अब श्रीलंका की सरकार झुकने के लिए मजबूर हो गई। उग्र प्रदर्शन को देखते हुए श्रीलंका के मुख्य विपक्षी दल राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के संभावित इस्तीफे के बाद सर्वदलीय अंतरिम सरकार बनाने पर रविवार को सहमत हो गए। इस बीच राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने अधिकारियों को आदेश दिया है कि ईंधन की कमी वाले देश को रसोई गैस का सुचारू वितरण सुनिश्चित किया जाए। राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने आधिकारिक तौर पर पीएम रानिल विक्रमसिंघे को सूचित किया है कि वो पहले की घोषणा के अनुसार इस्तीफा दे देंगे। श्रीलंका के प्रधानमंत्री कार्यालय ने इसकी सूचना दी है। भगोड़े कारोबारी विजय माल्या और गैंगस्टर अबू सलेम के मामले में सुप्रीम कोर्ट सोमवार यानी कि आज फैसला सुना सकती है। इससे पहले मार्च माह में सुनवाई के बाद कोर्ट ने माल्या के खिलाफ सजा पर आदेश सुरक्षित रख लिया था। शीर्ष अदालत ने माल्या को अदालत के आदेश का उल्लंघन करते हुए अपने बच्चों को 4 करोड़ डॉलर हस्तांतरित करने के लिए अदालत की अवमानना का दोषी ठहराया था। करीब 50 दिन के ग्रीष्मावकाश के बाद सुप्रीम कोर्ट में आज से पूर्ण कामकाज शुरू होगा। सोमवार को कई अहम मामलों में फैसले आ सकते हैं और सुनवाई हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट इसी सप्ताह एल्गार परिषद मामले के आरोपी पी वरवर राव की जमानत पर भी सुनवाई करेगी। माल्या को 4 महीने की सजा दी गई है और 2000 का जुर्माना विजय माल्या पर लगाया गया है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यह आदेश आ गया है कि विजय माल्या को अब 4 महीने की सजा सुनाई जाए। सुप्रीम कोर्ट ने विजय माल्या को 4 महीने की सजा सुनाई है, वहीं 2000 रुपए का जुर्माना लगाया है।
महाराष्ट्र की सियासत में पिछले कुछ दिनों से जारी घमासान आज थमने के आसार दिख रहे हैं। दरअसल शिवसेना के 16 विधायकों की अयोग्यता पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। शिंदे गुट की ओर से इस मामले में याचिका दायर की गई थी और 16 विधायकों को मिले नोटिस को अवैध करार दिया गया था। इस मामले में उद्धव गुट ने भी अपने पक्ष में सुप्रीम कोर्ट में दलीलें पेश की थी। इसके बाद कोर्ट ने सोमवार के लिए सूचीबद्ध कर दिया था। तो वहीं रसोई गैस के बाद अब दिल्ली वासियों को बिजली का बड़ा झटका लगने वाला है। दरअसल दिल्ली की बिजली वितरण कंपनियों ने ग्राहकों पर लगाए जाने वाले पावर परचेज एडजस्टमेंट कॉस्ट में चार फीसदी की बढ़ोतरी कर दी है। यह नियम जून के मध्य से ही लागू कर दिया जाएगा। आधिकारिक सूत्रों ने रविवार को जानकारी देते हुए कहा कि जून से यह नियम लागू कर दिया गया है और कहा कि बिजली वितरण कंपनियों द्वारा उपभोक्ताओं पर लगाए जाने वाले बिजली खरीद समायोजन लागत में जून के मध्य से चार प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ दिल्ली में बिजली की लागत बढ़ गई है। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर आप सभी को बता दें, स्वास्थ्य विभाग में डिप्टी सीएम ने भेजा है पत्र, जिसके बाद ये बड़ी जांच सामने आई है। ब्रजेश पाठक के पत्र के बाद ये जांच शुरू हुई है। जांच में बड़ा खुलासा हुआ है। एसीएस अमित मोहन का झूठ पकड़ा गया है। सरकार के 100 दिन पूरे हो चुके हैं और अमित मोहन ने इतिहास रच दिया है। स्वास्थ्य विभाग में तबादले नहीं किए गए हैं, नया कोई तबादला नहीं किया गया। बड़े पैमाने पर गड़बड़ियां देखने को मिली हैं। वहीं नियम विरुद्ध जाकर दिव्यांगों का भी तबादला किया गया है, जो कि सरासर गलत है। एसीएस अमित मोहन अब भी पद पर विराजमान है। मामला गंभीर होने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। सरकार के 100 दिन पूरे हो चुके हैं। अमित मोहन ने इतिहास रच दिया है। अमित मोहन स्वास्थ्य विभाग में एसीएस के पद पर तैनात हैं और स्वास्थ्य विभाग में कोई नया तबादला नहीं किया गया है। वहीं पर दिव्यांगों के तबादले कर दिए गए हैं, जो कि सरासर गलत है। बड़े पैमाने पर ये गड़बड़ियां देखने को मिली हैं। वहीं पर अभी तक इसके मामले में कोई कार्रवाई नहीं की गई है। लखनऊ से बड़ी खबर बता रहे हैं आपको, जहां पर एसीएस अमित मोहन ने इतिहास रच दिया है, दिव्यांगों का तबादला कर दिया है, नया कोई तबादला नहीं किया गया है। वहीं पर इस मामले की गंभीरता को देखते हुए भी सरकार ने अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की है।
तमिलनाडु के पूर्व मुख्यमंत्री पनीरसेल्वम की याचिका को खारिज करते हुए मद्रास हाईकोर्ट ने सोमवार को होने वाले एआईएडीएमके आम परिषद की बैठक के लिए हरी झंडी दे दी। बता दें कि पनीरसेल्वम ने बैठक को रोकने के लिए हाईकोर्ट में याचिका दी थी, जिसमें अंतरिम महासचिव पद को पुनर्जीवित करने और समन्वयक के साथ-साथ संयुक्त समन्वयक पदों को समाप्त करने का प्रस्ताव था। वहीं हाईकोर्ट का फैसला आते ही पनीरसेल्वम समर्थकों ने ई पलानी स्वामी के नेतृत्व में पार्टी की आम परिषद की बैठक से पहले अन्ना द्रमुक कार्यालय का दरवाजा तोड़ दिया। समर्थकों ने सड़क पर भी जमकर नारेबाजी की है। तो वहीं औरैया के फफूंद पीएचसी में जन आरोग्य मेले का हाल बेहाल होता दिखाई दे रहा। लापरवाह डॉक्टर और अधिकारियों शशिराज सक्सेना, सोनू सफाई कर्मचारी सुधांशु दीक्षित, पीएचसी प्रभारी में से कोई भी आज आरोग्य मेले में शामिल नहीं हुआ। कोई सीएचओ भी उपस्थित नहीं हो पाया। सिर्फ कागजों पर भी मरीजों का इलाज चल रहा। जिम्मेदार लोग शासन को फर्जी रिपोर्ट भेजकर अपनी पीठ थपथपाने का काम कर रहे। डबल इंजन सरकार में भ्रष्ट हो चुकी स्वास्थ्य व्यवस्था का ये जीता जागता प्रमाण सामने आ रहा है। अब ये देखना है कि चिकित्सा अधिकारी की मेहरबानी से विभाग पर क्या कोई कार्रवाई होगी।
तो आरोग्य मेला में आपके यहाँ पे कितने स्टाफ हैं?
स्टाफ यहाँ पे छः सात का स्टाफ है।
अच्छा सात में और कितने लोग यहाँ मौजूद हैं?
सात में डॉक्टर सुदाम दीक्षित एक, शशि राज सक्सेना दो, रामपाल कुशवाहा तीन, यीशु पाठक अनीश।
हाँ। हाँ।
यूपी के रायबरेली से खबर है, जहाँ रायबरेली की रेल कोच फैक्ट्री में आज जिम्बाब्वे के रेलवे चेयरमैन पहुँच रहे हैं। चेयरमैन ईटी दिन्हा दोपहर 11 बजे पहुँचेंगे। दीन्हा यहाँ रेल कोच के अधिकारियों से मीटिंग के बाद फैक्ट्री का जायजा लेंगे। दीन्हा रेल पहिया कारखाना भी जाएँगे। बाद में वो निर्मित और अधिनिर्मित रेल डिब्बों का भी अवलोकन करेंगे। माना जा रहा है कि यदि चेयरमैन दीन्हा संतुष्ट होते हैं तो रेल डिब्बों का ऑर्डर मिल सकता है। यदि ये एमओयू साइन होता है तो Lalganj modern rail coach factory के लिए एक और उपलब्धि होगी। रायबरेली के शिवगढ़ थाना क्षेत्र के अंतर्गत महाराजगंज हैदर मार्ग पर दरियागंज गाँव के पास सोमवार सुबह तेज रफ्तार अनियंत्रित ट्रैक्टर पलट गया, जिसमें दबकर चालक गंभीर रूप से घायल हो गया। जानकारी के मुताबिक दरियागंज मजरे रीवा के रणविजय सिंह का ट्रैक्टर कहीं खेत जोतने गया था कि दरियागंज पुल के पास पहुंचकर ट्रैक्टर अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खंती में जाकर पलट गया। घटना से मौके पर लोगों का मजमा लग गया। किसी तरह लोगों ने ट्रैक्टर चालक को निकालकर अस्पताल पहुंचाया, जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है।
रायबरेली के राजमार्ग पर तेज रफ्तार लकड़ी से लदा ट्रक अनियंत्रित होकर पलट गया। मामला सलोन कोतवाली का है, जहां से एक ट्रक यूकेलिप्टस की लकड़ी लादकर रायबरेली की तरफ जा रहा था कि तभी पुलिस चौकी को सूचना मिली और ये पहले शर्मा कोल्ड स्टोर के सामने दूसरे ट्रक ने ओवरटेक किया। इसी दौरान सामने से बस आ गई। लकड़ी लदा ट्रक अनियंत्रित होकर खंती में जाकर पलट गया। लकड़ी इधर उधर फैल गई। हादसे में ड्राइवर और क्लीनर बाल बाल बच गए हैं।
ये चार बज के दस मिनट की बात है सर, सलवन से थोड़ा बस जस्ट हम लोग निकले ही थे, मतलब सो के।
किस गाड़ी से?
सर इसी से चौदह चक्का सर ट्रक से।
अच्छा।
हाँ जी सर, तो फिर यहाँ आते हुए सर ओवरटेक कर रहा था ट्रक वाला साइड में जस्ट, फिर रोडवेज बस भी जा रही थी, फिर उसी को बचाने के चक्कर में हम लोगों ने थोड़ा साइड में नहीं सर, किसी को कोई चोट नहीं लगी, सारे लोग सुरक्षित।
हम्म हम्म। किसी को कोई चोट वोट तो नहीं लगी? सारे लोग सुरक्षित हैं?
सर ये चार बज के दस मिनट की बात है सर, सलवन से थोड़ा बस जस्ट हम लोग निकले ही थे, मतलब सो के।
किस गाड़ी से?
सर इसी से चौदह चक्का सर ट्रक से।
अच्छा।
हाँ जी सर।
रायबरेली से खबर है, जहां अनियंत्रित तेज रफ्तार दो मोटरसाइकिलों की आमने सामने टक्कर हुई, जिसमें मोटरसाइकिल सवार दो युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। तो वहीं आनन फानन में स्थानीय लोगों की मदद से घायलों को जिला अस्पताल पहुंचाया गया, जहां घायलों की हालत गंभीर बनी हुई है। वहीं पर आपको बता दें कि आमने सामने मोटरसाइकिल सवारों की टक्कर हुई है, जहां पर दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। उन्हें अस्पताल भर्ती करा दिया गया है, उनका इलाज जारी है। हालांकि अभी डॉक्टरों ने कुछ भी कहने से मना कर दिया है, लेकिन फिर भी ये बड़ा हादसा रायबरेली में हुआ है, जहां पर मोटरसाइकिल सवार दो युवक गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। ऊंचाहार कोतवाली क्षेत्र के जमुना नगर चौराहे के पास सूची खरौली मार्ग पर आधा दर्जन से अधिक अज्ञात दबंगों ने व्यापार मंडल अध्यक्ष अजय सिंह राठौर समेत तीन लोगों पर लाठी डंडों से हमला कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। जब वो पड़ोस के भगवत कौशल और उनके रिश्तेदार संतोष गुप्ता निवासी पिपरिया जनपद बांदा के साथ घर कुछ दूरी पर सड़क किनारे टहल रहे थे। आसपास मौजूद लोगों ने घायलों को सीएचसी में भर्ती कराया, जहां से प्राथमिक उपचार के बाद अध्यक्ष को जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया है। पुलिस ने मामले में पीड़ित अजय सिंह की तहरीर पर मुकदमा दर्ज किया है और जांच पड़ताल जारी है।
यूपी के महाराजगंज जिले के फरेंदा थाना क्षेत्र के सोनबरसा गांव में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में मारपीट हो गई। एक पक्ष ने दूसरे पक्ष की लाठी डंडों से जमकर पिटाई कर दी। वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि कुछ लोग मिलकर एक व्यक्ति की बेरहमी से पिटाई करते नजर आ रहे। पीड़ित रमेश ने फरेंदा थाना में रिपोर्ट दर्ज कराकर पुलिस से कार्रवाई की मांग की है। पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। दरअसल सोनबरसा गांव के प्रधान प्रमोद और रमेश के बीच जमीनी विवाद के चलते रमेश ने पैमाइश के लिए तहसील समाधान दिवस में अर्जी दी थी, जिसको लेकर जमीन की पैमाइश हुई थी। रोपाई हो जाने से ग्राम प्रधान ने दबंगई दिखाते हुए परिजनों के साथ रमेश के घर पर हमला बोल दिया और लाठी डंडों से पिटाई शुरू कर दी। रायबरेली में बाजार गए युवक पर घर जाते समय दो हमलावरों ने हमला कर चाकू से कई वार कर दिए। शर्मा किसी काम से रामचंद्रपुर गए थे, जहां से वापस लौटते समय रास्ते के बाबूगंज बाजार के पास दो युवकों ने उन पर हमला कर दिया और चाकू से उन पर कई वार किए। घटना के बाद शोरगुल सुनकर ग्रामीण दौड़े तो हमलावर मौके से फरार हो गए। ग्रामीणों ने मामले की सूचना पुलिस को दी और घायल को अस्पताल पहुंचाया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद घायल को जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया है। कोतवाल शिवशंकर सिंह ने बताया कि घायल ने हमलावरों को पहचान लिया है।
चाकू मारा गया है। कहाँ पे घटना हुई है? बाबूगंज। बाबूगंज बाजार में। कौन लोग मारे हैं चाकू? अब ये साहब बता हम लोग गाँव।
तो वहीं अगली खबर यूपी के लखीमपुर खीरी से है, जहां लखीमपुर खीरी के थाना गोला कोतवाली क्षेत्र के पीलीभीत बस्ती मार्ग पर तीन दिन से लापता छात्र का शव मिलने से परिजनों में रोष दिखाई दे रहा। बता दें कि केशवापुर के पास घर से विद्यालय गए छात्र की साइकिल तिरुपति पेट्रोल पंप के पास सड़क किनारे पाई गई। परिजनों द्वारा सूचना मिलने पर पुलिस ने छात्र की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखकर जांच शुरू कर दी है। रविवार की शाम जहां छात्र की साइकिल मिली थी, वहां से कुछ दूरी पर युवक का शव मिलने से गुस्साए परिजनों ने ट्रैक्टर ट्रॉली से सड़क जाम कर जमकर विरोध किया। हालांकि पुलिस अधीक्षक संजीव सुमन के समझाने पर परिजन मान गए। पुलिस अधीक्षक ने जल्द ही घटना का खुलासा करने का आश्वासन दिया है और शव को सील कर पोस्टमार्टम के लिए जिला मुख्यालय भेज दिया है।
बरेली के थाना बारादरी क्षेत्र के जगतपुर रहने वाले प्रताप नाम के युवक की रामगंगा में डुबकी लगाते वक्त मौत हो गई। वो दादी का अंतिम संस्कार करने गए थे। जब रामगंगा में नहाने के लिए डुबकी लगा रहे थे तब यह हादसा हुआ। युवक की मौत की खबर से इलाके और परिजनों में कोहराम मच गया है। तो वहीं यूपी के अमेठी से खबर है, जहाँ गंभीर परिस्थितियों में जामुन के पेड़ से लगभग 45 साल के अधेड़ का शव लटकता मिला। सूचना पर पहुँची पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो वहीं पुलिस जाँच और विधिक कार्रवाई में जुट गई है। बता दें कि यह मामला गौरीगंज कोतवाली क्षेत्र के कस्बा अंतर्गत जीजीआईसी के पीछे का है। अगली खबर उत्तराखंड से है, जहाँ उत्तराखंड में सोमवार सुबह कांग्रेस के दो बड़े चर्चित चेहरे, महिला कांग्रेस की प्रदेश उपाध्यक्ष कमलेश रमन के साथ पार्टी के प्रवक्ता और वरिष्ठ कांग्रेसी नेता राजेंद्र प्रसाद रतूड़ी ने भी कांग्रेस छोड़ने का ऐलान कर दिया। डॉक्टर आरपी रतूड़ी ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी देते हुए लिखा कि आज मन अत्यंत आहत है। मैंने अपने जीवन के 45 साल कांग्रेस पार्टी को दिए और अब कांग्रेस के जो हालात हैं वो भविष्य के लिए अच्छे संकेत नहीं है। पार्टी नेतृत्व द्वारा जिस तरह के फैसले लिए जा रहे हैं, पार्टी में जिस तरह की अंतरकलह है, वो सब अत्यंत ही दुखद है। कहा जा रहा है कि दोनों सोमवार को दिल्ली में आम आदमी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। आगरा के थाना रकाबगंज के बालूगंज क्षेत्र से खबर है, जहाँ स्पेयर पार्ट्स के गोदाम में भीषण आग लग गई। ये स्पेयर पार्ट्स का गोदाम दुली चंद्र का बताया जा रहा, तो वहीं स्थानीय लोगों की मदद से आग बुझाने के प्रयास किए जा रहे हैं। वहीं आग लगने से क्षेत्र में अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया है। आग की सूचना जैसे ही दमकल विभाग को दी गई, दमकल विभाग की चार गाड़ियाँ मौके पर पहुँची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। बता दें, आग लगने से लाखों रुपए के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है। सिद्धपीठ सुरकंडा माता के दर्शन करने के बाद कार्यकर्ताओं के साथ रोपवे ट्रॉली से वापस आ रहे टिहरी विधायक किशोर उपाध्याय रोप और चक्का स्लिप होने से करीब 25 मिनट तक हवा में लटके रहे। इस दौरान विधायक समेत अन्य लोगों की जान हलक में अटकी रही। टेक्निकल टीम ने किसी तरह खामी को ठीक करते हुए रोपवे शुरू कराया, जिसके बाद विधायक और अन्य लोग सकुशल उतरे। एसडीएम धनोल्टी लक्ष्मी राज चौहान ने ब्रिडकुल को रोपवे की तकनीकी जांच के लिए पत्र लिखा है। जांच होने तक रोपवे के संचालन पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है। जम्मू के भगवती नगर में स्थित यात्री निवास आधार शिविर से अमरनाथ की यात्रा फिर से शुरू हो गई है। शुक्रवार शाम को अमरनाथ गुफा के पास बादल फटने से आई प्राकृतिक आपदा के कारण इस पर अस्थायी रूप से रोक लगाई गई थी। यहां बादल फटने की वजह से आई तबाही में 16 लोगों की मौत हो चुकी है, 40 लापता हैं और करीब 50 घायल हुए हैं। बता दें कि अमरनाथ गुफा के पास 8 जुलाई को बादल फटा था, जिसमें अभी भी 30 से अधिक लोग लापता हैं। अमरनाथ में आई इस आपदा के बावजूद यहां मौजूद तीर्थयात्रियों का उत्साह बिल्कुल भी कम नहीं हुआ। सरकार द्वारा भक्तों के लिए स्थापित आधार शिविरों में ये बम बम बोले के जयकारों के साथ पहुंच रहे हैं। और मेरे साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Aaryaa News. नमस्कार।